शब्द भंडार। शब्द भंडार के अंतर्गत हम तत्सम तद्भव शब्द, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, समूहवाचक शब्द। सबसे पहले लेंगे तत्सम तद्भव शब्द। हिंदी में बहुत सारे शब्द संस्कृत भाषा से लिए गए हैं। कुछ शब्दों को सीधे-सीधे उठाकर हिंदी में शामिल कर लिया गया। इन शब्द को तत्सम शब्द कहते हैं। इन्हीं तत्सम शब्दों को बदलकर प्रयोग किया जाता है। वे ये शब्द तद्भव शब्द कहलाते हैं। कुछ तत्सम और तद्भव शब्द इस तालिका में दिए गए हैं। तत्सम शब्द हस्त, तद्भव शब्द हाथ, स्वटन सपना, वृषभ बैल, रात्रि रात, मुख मुँह, भ्राता भाई, नृत्य नाच, दुग्ध दूध, दंत दांत, तैल तेल, ताम्र तांबा, जिह्वा जीभ, सर्प सांप, गृह घर, क्षेत्र खेत, कृषक किसान, उलुक उल्लू, अमूल्य अमोल, अन्न अनाज, अंगुष्ठ अंगूठा। पर्यायवाची शब्द, इन्हें समानार्थक शब्द भी कहते हैं, क्योंकि एक अर्थ को प्रकट करने वाले अनेक शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे आग शब्द है, यदि हम कहें अग्नि तो इसका मतलब आग ही है। यदि हम अनल कहें तो इसका भी अर्थ है आग। अतः आग के पर्यायवाची शब्द है अग्नि, अनल, पावक। कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची निम्नलिखित है। आकाश, नभ, गगन, आसमान। अश्व, घोड़ा, तुरंग। आम, अम्ब, आम्र, रसाल। आँख, नेत्र, नयन, लोचन। कमल, जलज, पंकज, नीरज। गंगा, भागीरथी, देवनदी, सुरसरी। गणेश, लंबोदर, गजानन, विनायक। गाय, गौ, गऊ, धेनु। चंद्रमा, चंद्र, राकेश, शशि। जल, पानी, नीर, वारी। दिन, वासर, दिवस, वार। नदी, सरिता, नद, तरंगिनी।
पुत्र, तनय, सुत, आत्मज। रात, रात्रि, निशा, रजनी। हाथी, गज, कुंजर, हस्ती। सूर्य, दिनकर, भास्कर, रवि। विलोम शब्द। विलोम का अर्थ है उल्टा, अर्थात ऐसा शब्द जो सामान्य शब्द के विपरीत अर्थ वाला हो, उसे विलोम शब्द कहते हैं। दूसरे शब्दों में जो शब्द परस्पर विपरीत अर्थ प्रस्तुत करते हैं, वे विलोम शब्द कहलाते हैं। जैसे दिन, रात। दिन और रात परस्पर विपरीत अर्थ दे रहे हैं। कुछ विलोम शब्द निम्न है। शब्द है सजीव, निर्जीव, सज्जन, दुर्जन, उपकार, अपकार, साकार, निराकार, स्वतंत्र, परतंत्र, उन्नति, अवनति, उदय, अस्त, अमृत, विष, लाभ, हानि, आकाश, पाताल, गुण, दोष, हार, जीत, लाभ, हानि, आदि, अंत, आज, कल, गुरु, शिष्य, मित्र, शत्रु, बालक, बालिका, नर, नारी, आशा, निराशा, आधार, निराधार, मान, अपमान, स्वार्थ, निस्वार्थ, नैतिक, अनैतिक, एक, अनेक, न्याय, अन्याय, अर्थ, अनर्थ, इच्छा, अनिच्छा, देश, विदेश, नूतन, पुरातन, अंधकार, प्रकाश, अमीर, गरीब, पंडित, मूर्ख, आदान, प्रदान। शब्द समूहवाचक शब्द। जब एक शब्द अनेक शब्दों का अर्थ अपने अंदर समाहित रखता हो, उसे शब्द समूहवाचक शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। जैसे सौ वर्ष का समय, शताब्दी। कुछ और शब्द समूहवाचक शब्द निम्न है। अनेक शब्द।
जिसका आचरण अच्छा हो, एक शब्द सदाचारी। जिसका आकार हो साकार। जो पढ़ा ना जा सके अपठनीय। जिसके आने की तिथि न मालूम हो अतिथि। जीवन भर का आजीवन। जिसका भाग्य अच्छा हो सौभाग्यशाली। जो पढ़ा लिखा हो शिक्षित। स्पष्ट बोलने वाला स्पष्टवादी। प्रतिवर्ष होने वाला वार्षिक। जो बूढ़ा न हो अजर। दूर की सोचने वाला दूरदर्शी। जिसकी इच्छाएँ महान हो महत्वाकांक्षी। सौ वर्षों का समय शताब्दी या सदी। जिसकी मृत्यु न हो अमर। नाटक खेलने का स्थान रंगमंच। जिसकी उपमा न हो अनुपम। पीने योग्य पेय। जो कहा न जा सके अकथनीय। जिसका विवाह न हुआ हो कुमार।